स्टूडेंट्स बेटा अब हम स्टार्ट करते हैं physical education and sports level fourth class twelfth HBSE Haryana Bhiwani board का यूनिट टू का SSESSON टू। इससे पहले हमने UNIT 1 के SSESSON 1 and SSESSON 2, UNIT 2 का SSESSON 1, यानी कि टोटल तीन SSESSON प्लेलिस्ट में सीक्वेंस वाइज सभी अपलोड कर दिए। ये last unit and last SSESSON है। फर्स्ट एंड सेकंड क्वेश्चन दो दो क्वेश्चंस करके ट्राई करते हैं अपलोड करने की क्वेश्चंस की। देखिए बेटा फर्स्ट क्वेश्चन long क्वेश्चन है। फर्स्ट, खेल के मैदानों के निरीक्षण के दौरान किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? आंसर, खेल के मैदान की सतह खड़े पानी और मलबे से मुक्त होनी चाहिए जिससे बच्चे गिर सकते हैं, जैसे चट्टानें, पेड़ के ठूंठ और पेड़ की जड़ें। अब पॉइंट्स में लिखना है आपने वन टू थ्री नंबरिंग करके ऐसे, ठीक है। टूटे शीशे, कीले, खड़ी हुई छड़ें और मुड़ी हुई धातु जैसे कोई खतरनाक सामग्री नहीं होनी चाहिए। करकी करकीट, डामर और ब्लैक टॉप असुरक्षित और अस्वीकार्य है। घास, मिट्टी और पैक्ड पृथ्वी की सतह सुरक्षित, क्योंकि वे ये गिराने गिरने से बचा सकते हैं। पिच से पत्ते, पत्थर, कंकर, चक, चकमक पत्थर, तेज वस्तुओं के टुकड़े हटा दे, हटा दे, ठीक है जी। रोजाना फर्श पर झाड़ू लगाएं अगर यह एक सीमेंटेड फर्श है। कोर्ट पर केवल अनुशंसित जूते पहनने की अनुमति दे। जमीन का स्तर और ढलान ऐसा होना चाहिए कि जल जमाव न हो। ड्रेनेज सिस्टम की मरम्मत और जांच करें। लास्ट पॉइंट है इसी क्वेश्चन का जी, पेशेवर मशी, मशीनरी से विशेष ब्रशिंग जैसे सीमेंट के फर्श के लिए। सेकंड क्वेश्चन देखिए बेटा, अब खेल के मैदान के उपकरण क्या है और इन उपकरणों को साफ करना क्यों जरूरी है और इन्हें कैसे इन्हें कैसे साफ रखें? आंसर, खेल उपकरण जिसे खेल का सामान भी कहा जाता है, खेल के आधार पर विभिन्न रूप हैं, लेकिन खेल के खेल को पूरा करना आवश्यक है। उपकरण गेंदों से लेकर नेट तक और हेलमेट जैसे सुरक्षात्मक गियर तक होते हैं। खेल उपकरण को सुरक्षात्मक गियर के रूप में या एथलीटों को खेल खेलने में मदद करने के लिए उपयोग किया जाने वाले उपकरण के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। किसी व्यक्ति के रोगाणु उस व्यक्ति द्वारा छुई गई किसी भी वस्तु या उनकी देखभाल के दौरान उपयोग किसी व्यक्ति के रोगाणु उस व्यक्ति द्वारा छुई गई किसी भी वस्तु या उनकी देखभाल के दौरान उपयोग किए गए उपकरणों पर पाया पाए जा सकते हैं। कुछ रोगाणु सूखी सतह पर पाँच महीने तक जीवित रह सकते हैं। बैक्टीरिया को घुसने या दुर्घटनाओं से बचाने के लिए हमारे लिए उपकरण को ठीक से साफ साफ और स्टोर करना महत्वपूर्ण है। उपकरण को साफ करना और साफ करना यह आवश्यक है क्योंकि यह हमें बैक्टीरिया और बीमारियों के अन्य कार बीमारियों के अन्य कारणों से अधिक सुरक्षित होने में मदद करता है। इन चीज़ों की सफाई करते समय निम्न निम्न बातों का ध्यान रखना चाहिए। यह सुनिश्चित करने के लिए जांचें कि सभी सफाई की कीटाणुनाशक उत्पादों की समाप्ति तिथियां समाप्त नहीं हुई हैं। एक्सपायर्ड एक्सपायर्ड उत्पाद ठीक से कीटाणु रहित नहीं होंगे। यह सुनिश्चित करने के लिए जांचें कि उत्पाद यह सुनिश्चित करने के लिए कि जांचें कि उत्पाद उस सतह के अनुकूल है जिस पर इसे लगाया जा रहा है। घरेलू ब्लीच को अमोनिया या किसी अन्य क्लींजर के साथ कभी न मिलाएं और क्योंकि जहरीली गैसें हो सकती हैं। कीटाणुनाशक लगाते समय अनुशंसित सुरक्षात्मक गियर पहने। उपरोक्त सीडीसी अनुशंसित समाधानों का उपयोग करने करने से आपके खेल के मैदान के उपकरण को कोई नुकसान नहीं होगा और आपकी वारंटी इसकी अवधि के लिए बनी रहेगी। Thank you students.